Brought to you by TechnoSpark 20 series smartphones.
है कि गाजीपुर में afzal ansari को प्रचार करने की जरूरत नहीं है, जनता मन बना लिया है परिवर्तन का।
जी, सामने भाजपा भी है और बसपा भी।
भाजपा का यहाँ पता होता नहीं है, यहाँ बस एक एक तरफा साइकिल।
के जीती?
अरे के जीती? अखिलेश जीती है। हमन का अखिलेश के जानल जाला, जेके कहिया ओके वोट देहल जाला।
जी का मोदी जी का गलत वादा है।
गलत वादा है मोदी का सब। हाँ, सब झूठा वादा है।
अरे इस धरती पे है यार ना अंधेर चाहिए, अरे अफजाल और अफजाल और अखिलेश जैसा शेर चाहिए, अफजाल और अखिलेश जैसा शेर चाहिए।
आज हम गाजीपुर लोकसभा के जंगीपुर विधानसभा में हैं और जंगीपुर विधानसभा में अभी-अभी Samajwadi Party के प्रत्याशी afzal ansari की एक चौपाल थी और उस चौपाल में कुछ लोग यहाँ पर मौजूद थे। हम उनसे बात करने जा रहे हैं। afzal ansari लगभग दो घंटे यहाँ पर रहे और लोगों से उन्होंने संबोधन किया। आपको बता दें कि ये जो लोकसभा है गाजीपुर की, उसका ये जंगीपुर विधानसभा का रजईपुर गांव है। क्या, क्या नाम है आपका?
रामरती सिंह यादव।
रामरती भैया, ये लाल टोपी लगाए हैं, क्या मामला है, क्या लग रहा है, क्या माहौल है गाजीपुर में?
माहौल यहाँ जो है चुनाव चिन्ह साइकिल जीतेगी।
आज afzal ansari आप लोगों को यहाँ पर चुनावी चौपाल में भाषण दिए, संबोधन किए, क्या लगता है गाजीपुर में कौन इस बार बाजी मारेगा?
ऐसा है कि गाजीपुर में afzal ansari को प्रचार करने की जरूरत नहीं है, जनता मन बना लिया है परिवर्तन का।
कारण?
कारण महंगाई, बेरोजगारी और मौत, जहर का मौत।
किसकी मौत?
mukhtar ansari मसीहा की मौत।
ओ, mukhtar ansari. आपका क्या नाम है?
राजनारायण सिंह यादव।
राजनारायण जी, आप भी यहीं के रहने वाले हैं?
जी हाँ हाँ।
आज afzal ansari से आपने भाषण सुना, आप थे उसमें?
जी हाँ हाँ।
क्या बोला उन्होंने?
बहुत बढ़िया चीज़ बोला, हम लोग एकदम वोट देंगे अंसारी जी को।
क्या बोला उन्होंने?
ये भाषण दिए कि मतलब जनता ऐसे ऐसे कर रही है, वैसे सरकार कर रही है, वो कर रही है, हम लोग एक तरफा वोट डालेंगे उनको।
mukhtar ansari की मौत के बारे में भी उन्होंने कुछ कहा?
हाँ बिल्कुल कहा, कहा कि जहर दिया गया है उनको, ये है रिपोर्ट वोट हुआ है सारे वोट।
क्या बताया? लेकिन अभी तो सरकार की बिसरा रिपोर्ट आ गई, उसमें जहर नहीं निकला।
अब सर ये ना नहीं निकला, लेकिन कह रहे हैं यहाँ के संसद जी के विधायक निकला है।
क्या नाम है भैया आपका?
सुनील यादव।
सुनील जी आइए, इधर आइए, पीछे क्यों खड़े हैं भाई? यहाँ रहते हैं सुनील जी?
जी।
क्या करते हैं?
पढ़ाई किए हैं।
पढ़ाई किए हैं?
जी।
आ, सुनील जी, आप भी इस अभी afzal ansari के जो चौपाल थी उसमें आप भी थे?
जी।
क्या बोला उन्होंने?
afzal ansari ने प्रचार किया अपना। सब यही बोल रहे थे समर्थन के लिए अपने।
क्या बोल रहे थे? देखिए, वो बहुजन समाज पार्टी से सांसद थे, Samajwadi Party से प्रत्याशी।
जी। बहुजन समाज पार्टी के सांसद नहीं थे, वो गठबंधन के सांसद थे।
नहीं, गठबंधन ने गठबंधन से लड़े थे, लेकिन सिंबल उनका हाथी था।
हम ये तो था, पर वो दो गठबंधन के प्रत्याशी थे।
जी, नहीं नहीं ठीक है, गठबंधन के प्रत्याशी थे, सिंबल हाथी था, लेकिन अब साइकिल चुनाव चिन्ह से वो सामने है। क्या लगता है किसकी जीत होगी? सामने भाजपा भी है और बसपा भी है।
भाजपा का यहाँ पता होता नहीं है, यहाँ बस एक एक तरफा साइकिल।
किस मु, क्या मुद्दे रहेंगे?
महंगाई है, बेरोजगारी है, झूठों की सरकार है, ये हर वादा के खिलाफ है।
हर वादा के खिलाफ है। आपका क्या नाम है?
भाजपा का खाता नहीं खुलेगा। जीशान खान।
क्या नाम है आपका?
जीशान खान।
जीशान खान।
हाँ।
जीशान इधर आओ, क्या करते हो?
बोलिए। पढ़ते हैं।
इस बार वोट दोगे?
हाँ।
इस बार पहली बार वोट देने जा रहे हो?
हाँ, पहली बार।
तो क्या सोच के जा रहे हो, क्या सोच के वोट दोगे?
क्या सोच के वोट देंगे? यहाँ से afzal ansari जीतेंगे।
मुद्दे क्या रहेंगे?
मुद्दे यही रहेंगे। हाँ।
आओ इधर आओ, आपका क्या नाम है?
जीशान खान।
जीशान खान, तुम्हारी एक मूछ उठी हुई है, एक मूछ नहीं उठी हुई है यार।
जी। नहीं, दोनों mukhtar ansari की शान है।
हाँ, सही है। mukhtar ansari की शान।
हाँ।
afzal ansari जब भाषण दे रहे थे तो आप थे, क्या बोले वो?
जी जी। बोले तो बहुत कुछ, जो बोले उस पर मतलब हम लोग सहयोग करेंगे अपना। हम लोग सब लोग उनके साथ हैं।
अपना सहयोग करें उनके साथ।
हाँ, कहने की ज़रूरत नहीं है।
देखिए हमारे साथ एक चचा भी हैं, चचा यहाँ रही।
हम्म।
का नाम बा आपका?
अरे हमार राम जन्म ना।
राम जन्म ऐज के रहिला,
हाँ, गाजीपुर घर बा, आल बानी है न्योता करे, अब सुनली है चल एली।
लेकिन लोकसभा गाजीपुर का रहे वाला हुआ।
हाँ हाँ।
afzal ansari के सुनला है,
सुनली हाँ।
का लगल था, का मुद्दा रही है बार, के जीती?
अरे के जीती? अखिलेश जीती। हाँ, हमन का अखिलेश के जानल जाला, जेके कहिया ओके वोट देहल जाला।
देखिए ये वो लोग हैं जो akhilesh Yadav के समर्थक हैं और afzal ansari की चौपाल में उनको सुनने आए थे। देखिए हमारे साथ एक सज्जन और हैं। आ, क्या नाम है भैया आपका?
छोटू यादव।
छोटू यादव। छोटू भैया आप भी थे जब afzal ansari बोल रहे थे, क्या बोले वो?
जी। सब बढ़िया बोले।
क्या बोले?
क्या बोले, कुल मिला के साइकिल को वोट दो क्या?
साइकिल को वोट देने के लिए बोले। तो आपको क्या लगा कि जो वो मुद्दे बता रहे हैं कितना सही है?
हाँ। कुल सही है जो बता, हाँ कुल सही है, पूरा विश्वास है।
सही है, उनके ऊपर विश्वास है।
अब पहले हम देखे भी हैं, पहले का काम भी मोदी जी का देखा है।
अच्छा, नहीं जैसे मोदी जी का, मोदी जी का गलत वादा है।
गलत वादा करते हैं, गलत वादा है मोदी का सब। हाँ, सब झूठा वादा है।
सब झूठा, सब झूठा, सौ परसेंट झूठा है।
देखिए आप, आपका क्या नाम है?
नाम क्यों बताएं, ऐसे बोलिए ना, पूछिए। हाँ पूछते रहिए।
आप यहीं के रहने, अरे आप यहीं के रहने वाले हैं।
हाँ हम यहीं के हैं।
afzal ansari का आपने भाषण सुना, क्या समझ में आया?
हाँ सुना, बहुत बढ़िया समझ में आया, हर चीज़ समझ में, हम लोग उनके साथ हैं, ठीक है।
नहीं क्या बोले वो? इस बार, इस बार जो चुनाव में आप जाएंगे तो क्या मुद्दे हैं?
हम्म हम्म बहुत मुद्दे हैं, बेरोजगारी, महंगाई हर चीज़ मुद्दे हैं ये सब। हाँ?
बेरोजगारी और महंगाई प्रमुख मुद्दा।
प्रमुख मुद्दा है, हैं? इनकी जुमलेबाजी है अमित शाह मोबाइल में बोलते हैं कि वो तो हम लोग झूठ बोले थे।
अच्छा अच्छा, आइए आइए इधर। इनका क्या नाम है आपका?
शहजादे गुलफाम खान।
शहजादे के साथ गुलफाम भी, क्या बात है।
हाँ।
कहाँ रहते हो?
बस डाणी में यहीं पर।
यहीं पे बगल में। आप afzal ansari की चौपाल में आए थे, सुना आपने, क्या बोले?
जी हाँ। जी हाँ। वही बेरोजगारी मुद्दा है चुनाव का और अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न किया जा रहा है सरकार में। आप देख ही रहे हैं गरीब गरीबों के मासिया mukhtar ansari को जहर दे दिया गया।
लेकिन लेकिन मोदी सरकार तो कह रही है सबका साथ सबका विश्व।
कहा कहने में कुछ करनी कुछ और आप देख ही रहे हैं अल्पसंख्यकों को टॉर्चर किया जा रहा है परेशान किया जा रहा है। जैसे में आप आजम खान को देख लीजिए सौ केस एक महीना में कर दिया गया। वहीं mukhtar ansari को भी देख लीजिए कह कुछ रहा लोग कर कुछ और रहा लोग।
क्या कुछ अच्छा ये बताइए, गांव में अनाज दे रही है सरकार।
अनाज तो बहुत पहले से मिल रहा था बस दस रुपया किलो पे मान लीजिए पाँच किलो पे अनाज वैसे भी अनाज हम लोग को नहीं चाहिए खाने लायक भी अनाज नहीं रहता है।
अच्छा, तो मतलब जो अनाज जो है उसको मतलब मुद्दा नहीं रहेगा, क्या मुद्दा रहेगा?
हम्म। नहीं कोई मुद्दा नहीं अनाज का अच्छा मुद्दा बेरोजगारी है फिर से देखिए ना धरातल पे कुछ काम किया ही नहीं है सरकार। बोल रही है कि घर घर पानी टंकी पहुंचा दें जो रास्ता भी सही था उसको भी बिगाड़ के खन के रख दिया है। आप जाकर देहात में देखिए।
भैया ये लड़का कुछ बोलना चाहता है।
ये वोटर नहीं ना है। देखिए, गाजीपुर लोकसभा का ये जंगीपुर विधानसभा है, बिरनो थाना यहाँ बगल में है, रजईपुर गांव है और हरिनारायण यादव मास्टर साहब का ये स्कूल है। यहाँ पे अभी afzal ansari की चुनावी चौपाल थी, हमने उनसे बात किया, यहाँ लोगों से भी बात किया। हम एक सज्जन हैं, इनसे बात करेंगे। भैया आपका क्या नाम है?
हमारा तो नाम गायक शर्मा यादव।
शर्मा यादव।
जी।
शर्मा भी और यादव भी।
जी, मेरा नाम ही शर्मा है।
अच्छा, क्या करते हैं शर्मा जी?
हम यही लोग गीत गाते हैं, बिरहा उरहा गाते हैं, ये समा सुना देंगे, बिल्कुल सुना देंगे।
अच्छा, तो कुछ कुछ सुनाएंगे? सुनाइए, बिल्कुल, तब सुनाइए।
इस धरती पे है यार ना, इस धरती पे है यार ना अंधेर चाहिए। क्या चाहिए? अरे इस धरती पे है यार ना अंधेर चाहिए। अरे अफजाल और अफजाल और अखिलेश जैसा शेर चाहिए। अफजाल और अखिलेश जैसा शेर चाहिए। अफजाल और अखिलेश जैसा शेर चाहिए। डरते नहीं है मौत से, डरते नहीं है मौत से कभी ये बहादुर हो। डरते नहीं है मौत से कभी ये बहादुर। सहते नहीं है जुर्मियों, सहते नहीं है जुर्मियों का हरगिज़ ये अनादर।
सहते नहीं है जुर्मियों का हरगिज़ ये अनादर। अरे लड़ने के लिए जुर्म से, लड़ने के लिए जुर्म से न देर चाहिए, हाँ ना देर चाहिए। क्या अफजाल और, अरे अफजाल और अखिलेश जैसा देर चाहिए।
अच्छा ये बताइए, afzal ansari अभी बोल रहे थे कि mukhtar ansari को जहर देकर मारा गया, सुना आपने?
हम्म, जी।
आ, लेकिन सरकार की आज रिपोर्ट आई है कल की कि जहर से मौत बिसरा में नहीं आई, तो इस पे क्या कहेंगे आप लोग?
जी अगर देखिए देखिए यही कहेंगे कि जब उनकी सत्ता है, भाजपा की सरकार है और योगी का उत्तर प्रदेश में सरकार है, जब वो प्रधानमंत्री होकर के उन्हीं लोग के हाथों में कानून है तो वो लोग कुछ भी लिख कर या कुछ भी भेजवा सकते हैं, संदेश लिखवा सकते हैं, सब तो जेल तो उन्हीं का।
ऐसा afzal ansari कह रहे हैं, ऐसा afzal ansari भी कह रहे हैं, तो आपको उनकी बात पे भरोसा है?
जी भरोसा इसलिए।
भरो हाँ भरोसा है एकदम।
क्या नाम है आपका?
हमारा पारसनाथ यादव नाम है। जी।
देखिए, गाजीपुर में ये जो विधानसभा है जंगीपुर, ये 2012 में अस्तित्व में आई थी और यहाँ पर तत्कालीन उत्तर प्रदेश के जो मंत्री थे कैलाश नाथ यादव, कैलाश यादव जी यहाँ से पहली बार जीत कर उत्तर प्रदेश की विधानसभा पहुँचे और वे कैबिनेट मंत्री बने। आज उनके बेटे वीरेंद्र यहाँ से, वीरेंद्र यादव यहाँ से विधायक हैं और पिछले 2022 विधानसभा चुनाव में गाजीपुर में Samajwadi Party ओम प्रकाश राजभर के साथ थी और पांच विधानसभाओं में जीती थी और दो पे ओम प्रकाश राजभर ने जीती, जीत हासिल की थी। किसी और दल का खाता नहीं खुला था। afzal ansari भी आज यहाँ पे चौपाल करके गए हैं और ये सारे लोग जो देख रहे हैं आप, ये उनके Samajwadi Party के वो सिपाही हैं जो इस चुनाव में afzal ansari को जिताने का दावा कर रहे हैं। विनय कुमार सिंह, गाजीपुर से UP Tak के लिए।